अस्सलाम तो हाई गाइस के सब लोग आ गया मैं एक और ब्रांड न्यू वीडियो के साथ मेरी ANONYMOUS की पब्लिक। यार आपको पता है मैंने ना कम्युनिटी पोस्ट डाली थी और उसमें मैंने बताया था कि भाई हम लोग वापस से आ रहे हैं वॉइस ओवर गेम प्ले के साथ। तो काफ़ी लोगों ने भाई जो है वो कहा था कि वो वेट कर रहे हैं, काफ़ी लोगों को लगा था कि मोमिन भाई जो है फिर से मजाक कर रहे हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है यार। मैंने काफ़ी ज़्यादा गेम प्लेस बनाए आप लोगों के लिए, rank Push होगा। और जिनको नहीं पता मैंने लाइव स्ट्रीम में ही बताया था कि यार हम लोग क्या करेंगे, ट्राई करेंगे कि अल्टीमेट रॉयल में भी लेजेंड करें और उसके साथ साथ जो है नॉर्मल रैंक एरेंगल में भी Conqueror करें। आपको पता है यार इस बार मैंने स्टार्ट किया livik से। मुझे पता है भाई बच्चियों का लड़कियों का मैप है ये, लेकिन फिर भी हमारे कुछ लौंडे जो मतलब नाम के लौंडे हैं, स्नैपचैट यूज़ करते हैं, फ़िल्टर्स लगाते हैं और दाढ़ी मूछें नहीं आ रही उनकी, वो बहुत ज़्यादा livik खेलते हैं। तो इसलिए मैंने कहा यार चलो उनकी हैं तो वो भी पब्लिक नहीं यार, तो उनकी उनकी मोहब्बत में उनके प्यार में क्यों ना हम भी livik खेलें। तो अर्ज़ किया है कि बकरे की होती है दुम और लैले के होते हैं हिप, उठाने गया था फ्लेयर गन, निकली हाफ ग्रिप, सस्ती शायरी विद ANONYMOUS बाबा जी। ठोको फोड़ दो दबा दो लाइक बटन मेरी ANONYMOUS की पब्लिक। अच्छा यार शुगर मेला भी चलेगा, गपशप भी चलेगी, उसके साथ साथ ना जो मतलब इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों से शेयर कर सकता हूँ, जो नॉलेज शेयर कर सकता हूँ गेम से रिलेटेड, मैं वो भी करने की ट्राई करूँगा। आप लोगों ने इवेंट तो देखा ही होगा। अब इसमें ना दो बिल्डिंग्स होती हैं जो livik में होती हैं, जो दो मेन बड़ी बिल्डिंग्स होती हैं, ठीक है। मोस्टली ना लोग लेफ़्ट वाली बिल्डिंग में जाते हैं और वहाँ पर जाने का रीज़न ये है कि यार उसमें पैनिक रूम्स ज़्यादा हैं, Push करना मुश्किल होता है और इसी रीज़न्स के चलते हुए भाई सारे बंदे ज़्यादातर उस बिल्डिंग में चले जाते हैं, लेकिन राइट वाली इस टी बिल्डिंग को सब इग्नोर कर देते हैं। तो मैंने इसका नाम टी बिल्डिंग रखा है और मैं यहाँ पर आऊँ तो भाई बहुत ईजी है, कॉम्प्लिकेटेड नहीं है बिल्डिंग, और यहाँ पे सर्वाइव करना बहुत ईजी हो जाता है। और यहाँ पे Push करके भी कोई आपको इतनी जल्दी मार नहीं पाएगा, आप एटलीस्ट साउंड ले लोगे और आने के रास्ते भी बहुत ज़्यादा नहीं है। तो भाई ये मेरी फेवरेट बिल्डिंग हो गई है इस इवेंट में। जब भी मैं livik खेलता हूँ मैं यहाँ लैंड हो पब्लिक और एक बंदे का मुझे ना सामने से साउंड आ रहा था, ठीक है, मैंने उसको इग्नोर किया और नीचे वाले बंदे पे नेट करने लगा। मैंने कहा यार इसको नेट से फाड़ देता हूँ, लेकिन इसी के चलते वो बंदा ऊपर आ जाता है भाई। और जैसे ऊपर आता है मैंने उसको नेट मारा और उससे थोड़ा बहुत वो लो हुआ होगा, लेकिन जंप शॉट करने की ट्राई की अमीन ने और उसका टीममेट भी पीछे से आया था कवर देने। तो भाई एक बहुत ही सेक्सी वन we to था मेरा। मैंने फ़ौरन से वन we to किया और इसके बाद लूट करने लगता हूँ मैं। पब्लिक यहाँ मैंने मैंने एक किल किया था जो कि एक बहुत ही धांसू किल था भाई। अब कई लोग बोलेंगे मोमिन भाई आपकी डिवाइस अच्छी थी इस वजह से आपने वो किल कर लिया। यार आप कुछ भी कहो लेकिन देखो किल तो किल है। अच्छा एक चीज़ यार, कभी भी आपने ना बंदों की इन्फॉर्मेशन को इग्नोर नहीं करना, ठीक है। लाइक मुझे पता है एक यहाँ से करीब आ रहा है, ठीक है, एक मुझे पता है पीछे उतरा है, जो आपने एक बार देख लिया, अगर आपने उसको किल नहीं किया या वो बंदा कहीं और से नहीं मरा तो जस्ट याद रखना है आपने, क्योंकि अगर आप वो चीज़ भूल जाओगे तो यही जो बंदे हैं ये आपके लिए बाद में नुकसान का बाइस बनेंगे।
तो यहाँ पे मैंने ये चीज़ याद रख ली थी, दो किल थे मेरे। मेरा दिल था यार मैं सेक्सी सा चिकन निकालूँ और मैं बताता चलूँ आपको इतना सेक्सी चिकन कि आखिर में आपका भाई अकेला और सामने पूरा स्क्वाड। और फिर जो मैंने बैंड बजाया उनके कान के नीचे लगाया, बकरा बनाया, वो देख के आप बहुत ही खुश होने वाले हो भाई। खैर पब्लिक नीचे से मुझे साउंड आ रहा था, ठीक है। आठ बंदे इवेंट में थे यार, ये बहुत अच्छी चीज़ है कि हमें पता चल जाता है कितने बंदे हैं। अच्छा अब यहाँ पर क्या होता है कि मुझे साउंड आता है कि बंदे का ना कि यार बंदा है, वो बंदा भी बहुत सियाना, वो यहाँ से नीचे वापस भागा, पीछे वाली सीढ़ियों से ऊपर आ जाता है और ऊपर आने के बाद अपने आप को ना बहुत ही चालाक समझ रहा होता है। लेकिन ऐसे कैसे बाबा जी, बहुत लोग अब इसकी दुड़की देखो भाई, कितनी स्पीड में भाग रहा है, जैसे इसने भाई दो सौ उधार पैसे ले लिए और वापस नहीं देने, इतनी स्पीड में ये बंदा यहाँ से भाग रहा है। लेकिन ये साइड में बैठ जाता है और उसको मैं यहाँ पे पकड़ लेता हूँ, हील नहीं करने देना। पब्लिक ये वाला खेल देखो, ओए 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 भाई, स्लो मोशन में दिखाता हूँ आपको। और आपको इस लाइक, इस किल पे भाई लाइक भी करना है, सब्सक्राइब भी करना है और शेयर भी करना है और कमेंट में अटेंडेंस भी लगवानी है भाई, जितना सेक्सी ये किल था। हीर जो है ना वो यहाँ पे डिप्रेशन में चली गई होगी। हीर को थोड़ा डिप्रेशन से बाहर निकालने के लिए हम उसको छोड़ देते हैं, ज़रा वो रिकॉल शिकॉल हो जाए और हम करते हैं क्रेट्स की लूट। अब भैया चार बंदे रह जाते हैं। आप ना सोलो अगर रैंक Push कर रहे हो ना, मतलब आपका स्क्वाड नहीं है, आप सोलो हो, तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि यार आप livik खेल लो। एक तो छोटा मैप है, दूसरा मतलब ईजी टू, मुझे लगता है कि यार ईजी टू हैंडल है, इतना डिफिकल्ट नहीं होता। एरेंगल के मुकाबले में एरेंगल बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है सोलो स्क्वाड में। तो अगर आप अकेले हो तो गो फॉर livik यार, आप livik खेलो और वहाँ पर मैच निकालने की ट्राई करो। बाद में अगर आपका स्क्वाड आ गया तो आप एरेंगल या और कोई मैप जो आप ट्राई करना चाहो वो कर सकते हो। यहाँ पे पब्लिक एक बंदा था जो कि उसके पीछे रुका हुआ था, दूसरा बंदा भी राइट से आ रहा था, लेकिन इसका तीसरा टीममेट Push कर देता है। पूरा स्क्वाड था, मैंने हमाद को डाउन किया, मेरा फोकस वहाँ से हटा नहीं था, मुझे पता था वो बंदे कहाँ पर हैं, तो मैंने एक नेड निकाला। और ये मोस्टली लोग क्या करते हैं कि नेड को ना विदाउट कुक किए फेंक देते हैं। आपको हमेशा इस चीज़ की प्रैक्टिस करनी है और माइंड में रखना है क्या डिस्टेंस कितना है, तो मैं कितनी देर में नेड फेंकूंगा तो वहाँ जाके फटेगा। ये चीज़ आपके बहुत काम आएगी यार। देखो अब जो है ना मैंने इसी चीज़ के चलते बंदे को नॉक किया। अब इसका दूसरा बंदा जो था ना यार वो नीचे आ चुका था। अब मेरे माइंड में एक चीज़ चल रही थी यार कि जो बंदा नॉक है, अगर वो नॉक ही चलता चलता नीचे आ जाए और वो नीचे रिवाइव हो जाए तो ये एक स्यापे वाली बात हो जाएगी। तो इस चीज़ के चलते मैं ट्राई कर रहा था मैं उसका साउंड ले लूँ, मैं उसका मार्क देख लूँ, लेकिन मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। तो मुझे था यार हो सकता है वो नीचे आ गया हो, तो यार नीचे जाके थोड़ा सा प्रेशर बनाया जाए। और मैंने एक ना बेट भी कर दिया यहाँ पे नेट ना, तो इसका मुझे फ़ायदा होता है, वो बंदा वापस ऊपर आता है तो मैं समझ गया यार वो रिवाइव नहीं हुआ। तो यहाँ पे भाई ऊपर Push किया पहले, उसके बाद टीपी पे ले रहा था और उसने यहाँ पे भाई थोड़ा सा मुझे अच्छा मारा, तो मैंने कहा अब अगर उसकी गोलियाँ चिपक रही हैं तो यहाँ से हट जाना चाहिए। और ये भाई हाजी को मैंने बहुत अच्छे से डाउन किया। मैं अब आपको ना एक इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ भाई, आप हमेशा याद रखना, आप इस क्लिप को वापस बैक करके देखो, ठीक है। जब इस बंदे की गोलियां मुझे चिपकना शुरू हुई ना तो समझ जाओ उसका एम असिस्ट काम कर गया। फिर आप अगर वन वन लेने के लिए चले ही जाओगे तो वो आपको पहले डाउन कर देगा। तब उसकी गोलियां चिपकी, मैं वापस से कवर में आया, मैंने अपनी पोजीशन चेंज की और उसके बाद जो है मैं डेफिनेटली फिर वापस से फोकस करता हूँ उस पर Push करने पे। अब ये बंदा मैंने स्पॉट किया था पब्लिक, ठीक है, यहाँ पर आ रहा होता है, मैंने एक नेट किया और ये भी देख लिया था कि वो नेट कर रहा है, तो साथ के साथ ही उसके नेट से बच भी जाता हूँ। फिर एक और नेट किया। अब ये बंदे से दो टोटल इवेंट पे आप देख सकते हो बंदे रहते थे तीन। इसका दूसरा बंदा मैं स्पॉट कर लेता हूँ, वो राइट साइड पे था। तो अब मैं थोड़ा सा पीछे आता हूँ कि यार अगर वो दोबारा से नेट मॉली करेगा तो एटलीस्ट मैं फटूंगा नहीं। अगर मैं उसी तरफ होता तो मुझे साउंड आ जाता, इतनी दूर से मुझे साउंड नहीं आएगा, इसलिए मैं वहाँ से सेफ हो गया था। हील वगैरह की पब्लिक अच्छे से। पच्चीस बंदे रह गए थे, मैंने छः किल कर लिए थे। और मैंने अपना आपको पता है यार नौ दस का ग्यारह बारह का केडी रखना होता है, तो उस हिसाब से मैं खेल रहा था। फिर मैंने इसका साउंड लिया और एक परफेक्ट नेट मारा। अब जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि यार अगर मैं नेट को कुक के बगैर फेंकूंगा तो जिस तरह दो बंदे मैंने नेट से फुल कुक नेट से फाड़े हैं, पुराना ANONYMOUS आपका ग्रेनेडियर, ये बंदे वापस भाग जाते नेट देख के, इनको मौका ही नहीं मिला क्योंकि मैंने नेट को बहुत ज़्यादा कुक कर दिया था। ओ भाई टकरे मार रहा है मुझे, भाई मर गए। अब अब पब्लिक मैंने इनकी लूट की और उसके बाद डिसाइड किया कि मुझे यहाँ से चलना चाहिए, क्योंकि इसका एक बंदा जो अब कहाँ पे कैंप कर रहा है मुझे नहीं पता, और जोन बड़ी जल्दी जल्दी बनता है livik में, और जो है दूर भी चला जाता है, डैमेज भी देता है। तो इसलिए मैंने आखिरी बंदे को इग्नोर किया। यहाँ पे शेर की आ, सवारी की हमने और फ़ौरन से चल दी है जोन में। अच्छा अब गेम प्ले को मैं थोड़ा सा आगे लेके जाऊँगा यहाँ से, ठीक है, ताकि आप लोग ज़्यादा वो स्लो स्लो गेम प्ले ना देखो। फाइट्स दिखाऊंगा और काम की जब जब भी बात होगी तो मैं आप लोगों से शेयर करूंगा। अभी ना मैंने यहाँ पे एक बंदा देखा था, मैं फ़ौरन से अपनी सवारी से उतरा और उसको मैंने स्पॉट कर लिया कि यहाँ पर है, ठीक है। अब देखो पब्लिक इन्फॉर्मेशन नहीं है मेरे पास कि वो एक है या ज़्यादा है। जैसे वो थोड़ा सा आगे निकलता है मैं उसको मारता हूँ यहाँ पे, लेकिन वो वापस आता है तो आते आते मैं उसको चिपका देता हूँ। और ये वही हीर थी जिसको मैंने इवेंट में मारा था। और यहाँ पर ना मैंने एक चीज़ डिसाइड कर ली थी कि यार हो सकता है मुबीन साहब यहाँ पर जो है ना इसका टीममेट भी हो, क्योंकि एक, एक तो लड़की livik खेल रही है तो साथ में टीममेट कवर देना ना ये नहीं हो सकता। तो मैं बिल्कुल मुंह पे नहीं गया, ठीक है, मैं वापस से एक डिफरेंट एंगल बनाया और फिर कवर लिया, ठीक है। कवर लेने के बाद मैं उसको स्पॉट किया, रेव नहीं हो रही थी तो यहाँ पे फिनिश डाल दिया और वहाँ पे मैं वापस से निकल जाता हूँ जोन के लिए। अब पब्लिक क्या सीन होता है, सर्कल बहुत छोटा हो जाता है। यहाँ पर ना मैंने गेम को स्लो कर दिया था, उसका रीज़न मैं आप लोगों को बताता हूँ। क्या देखो इवेंट पे आपके पास एक रिकॉल था, ठीक है, तो आप क्या करो वहाँ पे किल्स के लिए जाओ, लेकिन जब एंड एंड हो जाए गेम, एंड एंड सर्कल आ जाए, तीन हिस्सों में डिवाइड कर लो। शुरू में जो है वो आपको फास्ट खेलना है, अगर आप मर गए तो फिर तो बाकी सारा गेम स्लो चलेगा।
मिड में आ जाओ तो थोड़ा डिसेंट खेलो, मतलब कवर टू कवर लेके फाइट, ठीक है, उस तरह खेलो सुकून से। और लास्ट में तो आपको चिकन के लिए जाना होगा तो फिर बहुत सोच सोच समझ के खेलना पड़ेगा। यहाँ मैंने अमीन को डाउन किया, इसको इनको ऑलरेडी मैंने इवेंट में मारा था, लेकिन एक मसला था पब्लिक, अब एक बंदा जोन से मरता है, शायद इनिंग का था, I don't know, लेकिन अब वन वी थ्री की फाइट रह जाती है। अब आप पहले मैप पे फोकस करो, यहाँ पे आपका बाबा जी ना वहाँ पहले चला जाता है जोन में। आप कहोगे मुबीन भाई वहीं पे रुक सकते थे, वहाँ से जो है वो आप उनको जोन ना आने देते, तो उसका रीज़न ये था, ओ हो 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 भाई ये पता नहीं कैसे नॉक नहीं हुआ। उसका रीज़न ये था, वो कंपाउंड्स जो है ना वो नेट और मॉलीज की रेंज में आ रहे थे, और मैं जैसे ही वहाँ से निकला वहाँ पे एक नेट भी आता है। मैं वेट करता हूँ जोन का, अब उनको जोन में आना था, उनके ऊपर एक मेंटली एक प्रेशर था कि जोन में आना है। एक दो बंदे यहाँ से गुजर के आते हैं, मैं इनको इग्नोर कर देता हूँ। जो लेफ्ट से आ रहा होता है मैं उससे वन वन लेने चला जाता हूँ, और ये ज़रूरी था। मैंने यहाँ पे इसको चूजी को डाउन किया और एक बंदे को और डाउन कर देता हूँ, पब्लिक मेरा वन वन रह जाता है, वन वी टू मैं यहाँ पे कर चुका था, और ऐसे ही मैंने आखिरी बंदे को भी डाउन किया पब्लिक। और यहाँ पे हमें मिलता है विनर विनर चिकन डिनर मेरी ANONYMOUS की पब्लिक। तो यार आज का वॉइस ओवर का गेम प्ले अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना। livik भी गेम प्ले देखने को मिलेंगे, इरेंगल भी मिलेंगे, अल्टीमेट रॉयल भी मिलेगा, और साथ साथ नॉर्मल रैंक Push भी आपको देखने को मिलेगा। तो thank you so much for watching public, दिल से लव यू, बहुत ज़्यादा प्यार। दुरूद पाक पढ़ के कमेंट में डन या फिर अल्हम्दुलिल्लाह डन जरूर लिख देना, और वेट करना डेली गेम प्लेस का अपने टाइम पे आते रहेंगे आप लोगों के लिए। दिल से लव यू मेरी ANONYMOUS पब्लिक, अल्लाह हाफिज़।